निपाह एक जूनोटिक वायरस है। जूनोटिक वायरस उसको कहते हैं कि जो जानवरों से इंसान में फैलता है। आ, जैसे पहले के समय में प्लेग होता था जो चूहे से होता था, या जैसे ये है निपाह, ये बेसिकली जूनोटिक वायरस है जो जानवरों से इंसान में फैलता है। जो संक्रमित सुअर हुए या फल खाने वाले चमगादड़ों के लार से, उनके यूरिन से, पेशाब या मल के जरिए फैलता है। भारत में यह वायरस आमतौर पर फलों या फलों के उत्पादों जैसे कच्चे खजूर का रस हुआ का सेवन करने से फैलता है, जो चमगादड़ों के यूरिन या लार से दूषित होते हैं। बेसिकली निपाह वायरस में एसिम्टोमेटिक ही ज़्यादा इन्फेक्शन होते हैं, वहाँ से शुरू होता है और एक्यूट रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन जैसे उसमें सर्दी जुकाम जब फ्लू लाइक स्ट्रक्चर होता है, वहाँ से शुरू होकर घातक इनकेफेलाइटिस तक हो सकता है। यानी कि एक बृहद रेंज है इसकी, बिना लक्षण के हो सकता है, हल्का फुल्का सर्दी जुकाम से हो सकता है या इनकेफेलाइटिस तक मरीज इसमें रेंज करता है। जैसे मरीज़ को बुखार आना, सिर दर्द होना, थकान होना, कमजोरियाँ, मांसपेशियों में दर्द, उल्टी, गले में खराश, चक्कर आना, बेहोशी होना, सांस लेने में तकलीफ होना और यहाँ तक कोमा आदि तक हो सकता है। हर तरीके के जो वायरस होते हैं, जैसे कोरोना वायरस की तरह इसकी भी जांच जो है आरटीपीसीआर टेस्ट से हम लोग करते हैं। ये एंटीबॉडी टेस्ट के लिए एलाइजा भी इसके लिए उपलब्ध है और जल्दी कराने के लिए टेस्ट हम लोग इसके लिए जोर देते हैं और ये आरटीपीसीआर और एंटीबॉडी एलाइजा टेस्ट हम लोग करते हैं इसके लिए। कोविड की तरह दोनों में फ़र्क ये है कि निपाह वायरस कम संक्रामक है, कम संक्रामक ज़रूर है लेकिन यह अधिक घातक है, जबकि कोरोना वायरस अधिक संक्रामक है, घातक कम है। यानी कि इसका जो डेथ रेट है वो फ़र्क है। निपाह वायरस में 40 से 75% तक मृत्यु दर है, लेकिन इन्फेक्टिविटी कोरोना की वो ज़्यादा है, मृत्यु दर कम है, इन्फेक्टिविटी ज़्यादा है। निपाह की इन्फेक्टिविटी कम है, मृत्यु दर ज़्यादा, जिसको हो जाएगा तो 40 से 75% तक इसमें डेथ रेट आया है। इसलिए ये इस पर सावधान रहने की आवश्यकता है। निपाह वायरस का अभी तक कोई भी दवा या वैक्सीन नहीं हुई है। लक्षण के मुताबिक सपोर्टिव हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं। सपोर्टिव ट्रीटमेंट में जैसे फीवर आया तो उसको पैरासीटामोल दे देना, फ्लूइड की कमी है फ्लूइड का उसको बैलेंस उसको करना, अगर सर्दी जुकाम है तो उनको एंटी एलर्जिक देना, इस तरीके से सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट हम लोग इसका करते हैं।
निपाह वायरस या कोई भी वायरस बचने के तरीके, जो अभी हम लोग कोविड महामारी में हैं, तो कोरोना वायरस के बचने के जो उपाय हम लोगों को बताए गए हैं वही उपाय सभी के लिए कारगर होते हैं। हर तरह के वायरस प्राइमरीली हम उसी से बच सकते हैं, जैसे कि साबुन और पानी से हमेशा हाथ धोते रहें, हैंड सैनिटाइजेशन ये बहुत महत्वपूर्ण अंग है और ये अभी से नहीं, ये सदियों से चला आ रहा है हमारे समाज में कि हम लोग दिन भर में कितनी बार हाथ धुलते हैं। पहले के समय में लोग इसको राख से हाथ धुलते थे, अब हम लोग साबुन से धुल रहे हैं। हैंड वाश बिल्कुल करना चाहिए और ये बच्चों में विशेष रूप से ट्रेनिंग देनी चाहिए कि वो हाथ धुलते रहें। बच्चे चूँकि एडल्ट जो ट्रेनिंग देते हैं, जो करते हैं, बेसिकली जो करते हैं, हम लोग अपने अस्पतालों में, स्कूलों में जाकर बच्चों को बताते हैं कि सिक्स स्टेप होते हैं हाथ धुलने के और हाथ के हर पार्ट को हम लोग अच्छे से धुलें, कोई भी पार्ट छूटा ना रहे। तो इसी तरीके से साबुन और पानी से हमेशा हाथ धोते रहें। कच्चे खजूर के फल खाने और उसके रस के पीने से बचें। जब तक ये वायरस प्रिवेलेंट है, है फिर समाज में दिख रहा है, तो एक काम ये कर सकते हैं, फल खाने से पहले उसे अच्छी तरह धो लें। बहुत सारे केमिकल आते हैं, उस फल को धुल के ही खाएं, क्योंकि ऐसा दिखता है कि चमगादड़ या कोई चीज़, कोई पक्षी उसको खाए रहते हैं, वही बाज़ार में बिक जाता है, और इसको धुल के खाएं। ग्लव्स और फेस मास्क लगाकर ही बीमार पशुओं की देखभाल करें। जो भी पशु हैं, चूँकि ये जूनोटिक डिजीज़ है तो पशुओं से फैलता है, तो बिल्कुल इस समय जब देखभाल कर रहे हैं जानवरों की तो ग्लव्स और फेस मास्क लगाकर, इससे जैसे कि कोविड का प्रोटोकॉल है उसी तरीके की हमको करना पड़ेगा। जो गाइडलाइंस बनी है, संक्रमित व्यक्ति से दूरी बना के रखे जाए, सोशल डिस्टेंसिंग रखें, हाथ धुलते रहें और मास्क पहनते रहें। ये तीन चीज़ हर वायरस के लिए ज़रूरी है, इसी से हम बचाव कर सकते हैं। और हो जाने के बाद से ट्रीटमेंट पार्ट वो बड़ा खर्चीला भी है और बहुत कष्टप्रद भी होता है। तो अगर हम बचाव पर ध्यान दें, पूरा समाज हमारा बचाव पर ध्यान दे, तो हम इससे बच सकते हैं आसानी से।